दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अमेरिका ने क्यों U-2 विमान और क्यों Sr-71 Blackbird को बनाकर तैयार किया था। दरअसल दोस्तों 60 के दशक में सोवियत यूनियन बहुत ही ज़्यादा एडवांस मिसाइलें बनाने में लगा हुआ था, लेकिन अमेरिका लगातार इस कोशिश में लगा हुआ था कि कैसे न कैसे ये पता लगाया जाए कि सोवियत यूनियन ने अपनी मिसाइलों को कहां-कहां पर छुपा रखा है। इसी बात को देखते हुए अमेरिका ने U-2 विमान को बनाकर तैयार किया था। U-2 विमान ने अपनी पहली उड़ान 1955 में भरी थी और अमेरिका ने ऐसे 104 की संख्या में विमानों को बनाकर तैयार किया था। उस समय इस विमान की स्पीड सात किलोमीटर प्रति घंटा थी, लेकिन इस विमान की सबसे स्पेशल बात यह थी कि ये उस समय सत्तर हजार फीट की ऊंचाई पर उड़ने में पूरी तरीके से सक्षम था। अमेरिका ने इस U-2 विमान को स्पेशली सोवियत यूनियन की जासूसी करने के लिए बनाया था। अमेरिका के इस U-2 विमान को मारने के लिए फिर सोवियत यूनियन ने एक बार अपने मिग 17 विमान को उड़ाया था, लेकिन उस समय सोवियत यूनियन का मिग 17 इस विमान को पकड़ तक नहीं पाया था, क्योंकि उस समय सोवियत यूनियन के पास ऐसा कोई भी विमान मौजूद नहीं था जिसके अंदर बहुत ही ज्यादा पावर जनरेट करने वाला इंजन लगा हो। मिग 17 के फ्लॉप होते ही सोवियत यूनियन ने यह प्लान बनाया कि हम अमेरिका के इस U-2 विमान को अपनी मिसाइलों के दम पर मारकर गिराएँगे। और उस समय सोवियत यूनियन ने हजारों की संख्या में U-2 विमान के ऊपर मिसाइलें दागने की कोशिश की, लेकिन उस समय सोवियत यूनियन के पास ऐसी कोई भी मिसाइल नहीं थी जो सत्तर हजार फीट की ऊंचाई पर जाकर अमेरिका के इस U-2 विमान को मार गिरा सके। यहाँ पर भी सोवियत यूनियन को रिजल्ट बिल्कुल जीरो ही मिला। U-2 विमान में सबसे बड़ी दिक्कत यह थी कि इस विमान के जो पंख थे वो बहुत ही ज्यादा बड़े थे। आप जानकर हैरान हो जाएँगे कि इसके पंखों की चौड़ाई 103 फीट थी, यानी इकतीस दशमलव उनतालीस मीटर। इतने बड़े पंख होने की वजह से इसकी लैंडिंग भी बहुत ही ज्यादा मुश्किल से हो पाती थी। और 60 के दशक में अमेरिका ने अपने U-2 विमान की मदद से सोवियत यूनियन के बहुत से डेटा को चुराया था और उस समय अमेरिका ने अपने इस U-2 विमान में हाई क्वालिटी के कैमरा लगा रखे थे, जिस वजह से अमेरिका को सोवियत यूनियन की मिसाइलों की लोकेशन के बारे में पता चल गया था। और फाइनली 1960 में वो दिन भी आ गया जब सोवियत यूनियन ने अपनी मिसाइल से इस U-2 विमान को मार गिराया और ये उस समय अमेरिका के लिए सबसे बड़ा झटका था। और फाइनली 4 साल बाद अमेरिका ने अपने Sr-71 Blackbird को मैदान में उतारा और Sr-71 उस समय एक लौता ऐसा प्लेन था जो पिचासी हजार फीट की ऊंचाई पर उड़ान भरने में सक्षम था। अमेरिका ने Sr-71 की पहली उड़ान को 22 दिसंबर 1964 में किया था और उसके 2 साल बाद यानी कि 1966 में अमेरिका ने इसे अपनी सेना में भी शामिल कर लिया था। 60 के दशक में इस विमान की रफ्तार पैंतीस सौ उनतीस किलोमीटर प्रति घंटा थी। सोवियत यूनियन ने Sr-71 Blackbird के ऊपर भी हज़ारों की संख्या में मिसाइलों को दागा था, लेकिन एक भी missile S R seventy one Blackbird को हिट नहीं कर पाई थी। जिस समय अमेरिका ने S R seventy one Blackbird को सोवियत यूनियन के अंदर घुसाना शुरू किया था, उस समय सोवियत यूनियन को एक से डेढ़ साल तक ये तक नहीं पता चल पाया था कि उनके देश में कोई विमान घुस रहा है। और अमेरिका ने उस समय अपने S R seventy one Blackbird के अंदर कुछ स्टेल्थ टेक्नोलॉजी भी लगा रखी थी। लेकिन जिस दौरान अमेरिका अपने S R seventy one Blackbird को बनाकर तैयार कर रहा था, उस समय अमेरिका के सामने सबसे बड़ी दिक्कत यह आ रही थी कि अगर हमारा प्लेन इतनी ज़्यादा रफ्तार से उड़ेगा तो ये हवा में ही पिघलकर राख हो जाएगा। तो उस समय अमेरिका ने यह डिसीज़न लिया था कि हम अपने S R seventy one Blackbird को टाइटेनियम की मदद से बनाएँगे। लेकिन उस समय अमेरिका के पास थोड़ा भी टाइटेनियम मौजूद नहीं था। उस समय सोवियत यूनियन के पास अच्छी खासी क्वांटिटी में टाइटेनियम मौजूद था और फिर अमेरिका ने अपने कई मित्र देशों के अंदर फेक कंपनियों को बनाया और उन्हीं कंपनियों के थ्रू टाइटेनियम को सोवियत यूनियन से खरीदा और फिर इन्हीं देशों ने ये टाइटेनियम अमेरिका को सप्लाई किया। अमेरिका ने अपने S R seventy one Blackbird के अंदर बानवे प्रतिशत टाइटेनियम का इस्तेमाल किया है। लेकिन उस समय तक सोवियत यूनियन को भी ये बात पता चल चुकी थी कि हम किसी भी मिसाइल की मदद से अमेरिका के S R seventy one Blackbird को निशाना नहीं बना पाएँगे। इसीलिए ही फिर सोवियत यूनियन ने मिग 31 को बनाकर तैयार किया और उस समय मिग 31 की रफ्तार 3000 किलोमीटर प्रति घंटा थी। लेकिन मिग 31 भी S R seventy one Blackbird के सामने नहीं टिक पाया क्योंकि अभी भी S R seventy one Blackbird की स्पीड ज़्यादा थी। और फिर फाइनली सोवियत यूनियन ने अपने मिग 31 को अपग्रेड किया और फिर मिग 25 को बनाकर तैयार किया गया। और उस समय मिग 25 की रफ्तार करीब चौंतीस किलोमीटर प्रति घंटा थी, जिस वजह से अमेरिका को भी अब यह लगने लगा था कि अगर अब हमने मॉस्को के अंदर घुसने की कोशिश की तो सोवियत यूनियन की तरफ़ से अपने मिग 25 को भेजा जाएगा और मिग 25 अपनी मिसाइलों की मदद से S R seventy one Blackbird को हवा में ही तबाह कर देगा। और मिग 25 बनने के बाद अमेरिका ने फिर अपने Blackbird को दोबारा से सोवियत यूनियन के अंदर घुसाने की कोशिश नहीं की। और फिर फाइनली अमेरिका ने 1988 के दौरान अपने S R seventy one Blackbird को रिटायर कर दिया था। इस विमान के रिटायर करने के पीछे एक रीजन यह भी है कि इस विमान को एक घंटा उड़ाने की कीमत दो लाख डॉलर होती थी। लेकिन सबसे स्पेशल बात यह है कि अमेरिका अभी भी अपने U-2 विमानों को उड़ा रहा है। और अब से दो साल पहले ही अमेरिका ने अपने पैंसठ साल पुराने U-2 विमान से चाइना के अंदर घुसने की कोशिश की थी, लेकिन चाइना को कानो कान खबर यह तक नहीं हुई थी कि उनके देश के अंदर अमेरिका का स्पाई प्लेन घुस चुका है। और दोस्तों, आपको बता दें कि अब अमेरिका S R seventy Blackbird से भी ज़्यादा घातक प्लेन बना रहा है और इस विमान का नाम S R seventy two Blackbird होने वाला है। एस आर सेवेंटी टू की जो रफ्तार होगी वो छह मैक से साढ़े छह मैक होगी। और अमेरिका की तरफ़ से ये प्लान किया जा रहा है कि हम अपने एस आर सेवेंटी टू को 2025 में पहली बार उड़ाएँगे। दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप इस बात का आंसर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.